हे कुंती पुत्र, अंत काल में मनुष्य जिस भाव को स्मरण करता हुआ शरीर को छोड़ता है, वह उसी को प्राप्त होता है। अतएव मनुष्य को चौबीसों घंटे परमात्मा का ही स्मरण करते रहना चाहिए। तन से काम करो, पर मन से परमात्मा का नाम लेते चलो। भगवान ने भी गीता में यही कहा है, मुझे स्मरण करते हुए युद्ध अर्थात कर्म करो। नमस्कार दोस्तों, भरत चरित्र। भरत चरित्र का प्रारंभ करते हुए सुखदेव जी कहते हैं कि राजन, महाराज भरत बड़े ही भगवान भक्त थे। अपने पिता ऋषभ देव की आज्ञा स्वीकार कर उन्होंने पृथ्वी की रक्षा का भार स्वीकार किया। उनकी आज्ञा से भरत जी ने विश्वरूप की कन्या पंचजनी से विवाह किया। उसके गर्भ से उन्होंने पांच पुत्र उत्पन्न किए। भरत जी ने अनेक जन कल्याण के कार्य के लिए यज्ञ किए और उन सबके फल, उन कर्मों के पुण्य भगवान श्री कृष्ण के चरणों में अर्पित किए। वे पूर्ण रूप से निष्काम कर्मयोगी थे। भरत जी ने अनेक वर्षों तक राज्य किया। इसके बाद उन्होंने यह सोचकर गृह त्याग का निर्णय लिया कि अब शेष जीवन पूर्ण रूप से भगवान की भक्ति में लगाना चाहिए। जीवन का लक्ष्य सुख भोगना ही नहीं, अपितु ज्ञान प्राप्ति भी है। अतएव भरत राज वैभव, सुख संपत्ति, स्त्री पुत्र प्रजा सबको छोड़कर वन को चल दिए। वे हरिहर क्षेत्र में पहुंचकर गंडकी नदी के किनारे तप करने लगे। वे जल में खड़े रहकर तपस्या किया करते थे। एक दिन वे स्नान, तप, आराधना आदि करके नदी के तीर पर बैठे थे। इसी समय एक हिरनी प्यास से व्याकुल होकर जल पीने के लिए अकेली ही उस नदी के तीर पर आई। अभी वह जल पी ही रही थी कि पास ही गरजते हुए सिंह की भयानक दहाड़ सुनाई पड़ी। जो ही उसके कान में भीषण शब्द पड़ा, वह एकदम भयभीत हो गई। अपने प्राण संकट में आए देखकर वो हिरनी ने नदी पार करने के लिए छलांग मारी। उसके पेट में गर्भ था और प्रसव काल निकट ही था। जैसे ही भयभीत हिरनी ने छलांग मारी कि प्रसव हो गया।
और तुरंत जन्मा मृगशावक नदी के प्रवाह में गिर गया। हिरनी ने उस पार जाकर दम तोड़ दिया। भरत जी यह सब दृश्य देख रहे थे। राजश्री भरत को उस मृगशावक की दशा पर दया आ गई और वे आत्मीय के समान मातृहीन बच्चों को आश्रम में ले आए। वे नित्य उसके खाने पीने का प्रबंध करते। वो आश्रम से कहीं दूर चला जाता तो वह बहुत चिंता करते और उसे ढूँढने निकल पड़ते। जब तक वह मिल नहीं जाता और उसे आश्रम में नहीं ले आते, तब तक उन्हें चैन नहीं पड़ता। पूरी तरह उस मृग शावक की आसक्ति में डूब गए। इसमें उनके यम नियम और भागवत पूजा आदि आवश्यक कृत्य एक एक करके छूटने लगे और अंत में सभी छूट गए। भरत जी सोचते रहते, हाय बेचारा ये शावक कैसे काल चक्र का आखेट बना है। इसकी मां चल बसी, हिरणों के समुदाय में रहने से भी वंचित रह गया। अब यह मेरे ही भरोसे है, मैं ही इसका पालक पोषक रक्षक हूँ। इस प्रकार हिरनी के बच्चे में उनकी इतनी आसक्ति बढ़ गई कि उठते बैठते टहलते और भोजन करते उनका चित्त उसी के स्नेह पास में बंधा रहता। राजपाट, स्त्री पुत्र, घर परिवार, प्रजा को छोड़कर वे तप करने आए थे और फंस गए एक मृग शावक की आसक्ति में। जब वे पूरी तरह मृग शावक के चित्त में चिंतन में डूब गए थे, तभी कराल काल जिससे कोई जीव नहीं बच सकता, वह उनके सिर पर चढ़ गया और मृग की आसक्ति में लीन रहते हुए ही उनका शरीर छूट गया। काल अर्थात मृत्यु को किसी पर दया नहीं आती। मृत्यु यह भी नहीं सोचती कि व्यक्ति ने अपना काम पूरा किया है कि नहीं। अतएव जीवन में हमेशा सावधान रहो, मृत्यु को याद करते चलो, क्योंकि वह तो चौबीसों घंटे तुम्हारा पीछा कर रही है। जीवन की बागडोर उसी के हाथ में है। किस क्षण इस जीवन ज्योति को बुझा दे, कोई भरोसा नहीं। कैसी विडंबना है कि मनुष्य जीवन के लिए तो तैयारी करता है, पर मृत्यु के लिए कोई तैयारी नहीं करता। जीवन में जीते जीते मृत्यु के लिए भी तैयारी करो, ऐसा ना हो कि मृत्यु की तैयारी नहीं हुई हो और वह तुम्हें उठा ले जाए। भरत का शरीर मृग को स्मरण करते करते छूटा था, अतः अगले जन्म में वे मृग के रूप में जन्मे। मनुष्य जिसका स्मरण करते हुए शरीर को त्यागता है, उसी योनि में उसे अगला जन्म मिलता है। गीता में भी भगवान ने यही कहा है।
हे कुंती पुत्र, अंतकाल में मनुष्य जिस भाव को स्मरण करता हुआ शरीर को छोड़ता है वह उसी को प्राप्त होता है। अतएव मनुष्य को चौबीसों घंटे परमात्मा का ही स्मरण करते रहना चाहिए। तन से काम करो पर मन से परमात्मा का नाम लेते चलो। भगवान ने गीता में भी यही कहा है, मुझे स्मरण करते हुए युद्ध अर्थात कर्म करो। भरत जी मृग की सेवा करते हुए यदि परमात्मा का स्मरण करते रहते तो वे परम धाम को ही जाते, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया। भागवत की कथाएं मनुष्य को दिव्य जीवन जीने का संदेश प्रदान करती हैं। तो यह थी दोस्तों राजा भरत का चरित्र और उनकी आसक्ति की कथा। उम्मीद है कथा आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली कथा में, तब तक के लिए धन्यवाद।